Hello everyone, welcome once again to the magical world of design, design किस जद्वी दुनिया में एक पर फिर से आपका स्वागत है, आज है इस टुटोरियल का तीसरा दिन है, चलिए शुरू करते हैं, तो लास्ट क्लास में हमने सीखा था, टूल्स को, मुब टूल, सेलेक्शन टूल्स थे, यहां पर कुछ हमने स्लाइजिंग च्रूल तक सीखा था, Crop Tool, Perspective, Crop Tool, Slice Tool and Slice Select Tool, Next, आज हम शुरू करेंगा यहां से, आइड्रॉपर टूल से, आइड्रॉपर टूल करता है कि आप यहां पर दियान से देखिये, मैं पर D प्रेस कर रहा हूं, D का मतलब Default Colors, D is the shortcut, यह देखिया पर ग्राउंट कलर में रह हो गया और बैग्राउंड कलर मेरा वाइट हो गया करेक्ट अब आई ड्रॉपर टूल मेरा क्या करता है इसके शॉटकट है आई मैंने प्रेस किया या पिर आप यहां से भी सिलेक्ट कर सकते हो इस पर अगर आप राइट क्लिक करोगे तो यह अलग-अलग डूल से इसके ओप मैं फर्स्ट वाला ले रहा हूं आई ड्रॉपर टूल यहां पर आप ध्यान से देखना मेरा जो सेलेक्टेड कलर है यहां पर ब्लैक है मुझे रेड कलर चाहिए मैं यहां पर क्लिक करोगे एक्जेक्ट सेंपल अब यह काम कैसे करता है आई ड्रॉपर टूल का मतलब सिंप अब मुझे एक्जेक्ट यह कलर चाहिए जो इस कॉफी मुझे आई प्रेस करोंगा लट्से मुझे यहां पर सिलेक्ट कर लिया और इसको फिल करने के लिए मैं आपको बताया था और प्रॉपर टी देख लेते हम प्रॉपर्टी इसमें यह कहता है पॉइंट सेंपल इसमेज को जूम किया और ज्यादा दो प्रॉपर्टी इतना भी पॉसिबल आपको इसके पिक्सल दिख रहे होंगे पिक्सल क्या होते हैं यह जो एक स्क्वेर आइटम देखती है यह पिक्सल है तो वन पॉइंट सॉरी पॉइंट सेंपल है यहां पर मैं जिस पॉइंट प अगर में यहां पर करेंगा थी बाइध्री एवरेुच तो यह तedes तीन पिक्सल का जो भी एवरेज कालर होगा वसको फिक्सल क्या अब पता कैसे चलेंगी मैं बताता हूं कि मिन यहां पर देख लिया अभी गया तो आभी तिसमें पॉल तो यह यह है पाहर्य यह नहीं है, sorry, फिल कर ले तो यह है, correct मैंने कॉन सा कलोर पे किया था यह द्यां से देखिया इस पिक्सल को, मैंने फिल किया, sorry, मैंने यहां पे फिल किया, एकजेक्सेम तो असा नहीं है क्योंकि इसने इन तीनों का पिक्सल का अभरेज कर लिया अगर मुझे इसको एकजेक्टली मैच करना है तो मुझे यहाँ पर पॉइंट सेंपल लेना पड़ेगा पॉइंट सेंपले में ये लिया अब इस को अ मैंने फिट किया एक्जेक्ट इसने असा मैच किया । एक्लै रहे हैं तक ब्राइब अग्ला है फाइब फाइब एब इस फाइबरेज करें गया तक इसी तरीके से यहां पर 11 पिक्सल 31 पिक्सल 151 पिक्सल प्रवाइब करता है तो यह चीज उम्हें पर आपको क्लेर होगी इसके प्रैक्टिस करना बढ़ते हैं अपने नेक्स टूल के तरफ अब नेक्स्टूल नेक्स्टूल यह थ्रीडी मटिर्यल आईड्रोपर टूल यह 3D मटिर्यल पर काम करता है मुझे नहीं लगता है कि फोटोशॉप में 3D से खाने के जरूवत है यह उसके लिए अलग सफ्ट्रस में रेकमेंड नहीं करता है इसको कलर सैंपलर टूल काम कर स से करता है भी देखिए आपके से माननी के complex design पर काफ कर रहे हैं आप बार बार यहां पाइड आइड्रॉपर टूल ले के इसके वह नहीं कर सकते हैं बार बार सैंपल नहीं ले सकते हैं तो आप उस केस में करते हैं मुझे अगर color palette बनाना है तो मैं क्या करूंगा मैंने आइड यहां पर number one यहां पर mention कर दिया इसने number one यहां पर नंबर वन का एक इसने नविगेटर में दिखा दिया मुझे इस color की property यह है अगर मुझे दूसरा color चाहिए यहां पर क्लिक किया second की property यहां पर तू लिखा ए थ्री पाइव पाइव इसस सेवन एट अब अगर मैं complex designs में का अगर होतनी है मैंने एक rectangle रोग किया और मुझे इसका color चाहिए मैंने अब अभी के लिए कुछ भी फिल किया अगर सॉरी मेरा कुछ पी अगर फिल्ड है यहां पर हुपस है यहां रेक्टेंगल यहां मेरे कुछ पी color बिल्ड है मैंने कुप सारे इस तरीके से मुझे इसमें अपना फर्स्ट वाला गलर्ड़ कि यहां पर क्या प्रॉपर्टी है 255-255 मैं यहां पर जाओंगा 255-255 अच्छा यह अलग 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 पैलेट्स हैं कन्फियूज मत हो जाना और जीवे की प्रॉपर्टी आप यहां पर मैं डाल देना स्यम्वाई के मैंने आपको बताया था पहले नेक्स्ट है मेर ज्याथा जादा प्रटिस्ट इम्पोर्टेंट आगर मैं कुछ मैजर करना चाहता हुं कि यह रिमोट है यह यहां पर इस रिमोट की लेंथ कितनी है अगर मैं एक्शुल साइजेस में काम कर रहा हॉँ प्रपर लिए तो मैं यहां पर इसको स्थर्ट करूंगा क्लिक करकर क शुरू करूंगा मेरे नविगेटर में नविगेटर की शॉटकट होती है एक यह देखिए इसने यह दिखा दिया एंगल माइनस 17.6 डिक्री जो इस लाइन का एंगल है और इसकी लेंथ है 373.5 अब यह पिक्सल्स है पॉइंट से क्या है मुझे कैसे पता चलेगा मैं कमांड प्रेस करूंगा यह कंड्रोला जो भी मेरा रूलर है यहां पर इसकी जो लेंथ है 373.5 पिक्सल्स है एक और करके देखते हैं यह देखिए बढ़ रही है यह आपर एंगल भी चेंज हो रहे हैं यहां पर मैं जैसे इसको मूग कर रहा हूं अब एंगल मेरा 0 है क्योंकि में में शिफ्ट के साथ प्रेस कर रहा हूं होरिजॉंट ली यह देखिए दोनों 86 है लेफ टू राइट यहां पर और यह यह भी 86 है यह भी 86 है क्योंकि एंगल चेंज नहीं हो रहा दूसरा ड्रॉ करता हूं गर मैं इस तरीके से तो देखिए तो बेसिकली यह चीजों का लें इसको इंचेस कर देता हूं अब मैं इसको मेजर करता हूं इस रिमोट की लेंद्ध यहां से यहां तक है 1.160 इंचेस नेक्स्ट तूल है नो टूल माली जी मैं किसी कॉम्प्लेक्स देजिएन पर काम कर रहा हूं और मैंने यहां पर कुछ यह दूआ बना दिया अब यह चले मैं आप फिर नोट टूल को क्लिक करूंगा है अब मुझे यहां पर नोट का पैनल नहीं देखा तो सौरी यहां पर है अगर आपको नहीं दिखें तो विंडोज में जाके यहां नोट पे क्लिक कर पचते हो फ़्याइड राने के लिए मुझे लिए लिखना है स्मोक एड़िड़ बाय मी एंड पिच्ट टू क्लाइट मैंने लिखते हैं यह मेरा सेव हो गया इसको मैं कहीं भी मूब कर सकता हूं अब मुझे तो याद रहेगा मैं इसकी फोटो फाइल को सेव करूंगा तो यह नोट साथ में सेव होगा बट अगर मैं इसकी जेपीजी सेंड करूंगा क्लाइट को तो जेपीजी के साथ यह सेव नहीं होगा नोट यह सिंबल सेव नहीं होगा करेक्ट तो यह मेरे लिए एक बैनेफिशल रहेगा कि मैंने क्यों लिखा यह इस नोट को मैं डिलेट कर सकता हूं जाए है। मैं लोट से चॉट फेंगा दो लॉट से यह नोट मेरा है यहापर इसको आदिक कर सकता अंदियुकर काउं टूल मुझे अब्जे momentos अगर क्वाट करना कितने मिक선 और यहापर देखिया हैं अगर मुझे काउंट करना तो मैं किसे करोंगा मैं मैंनुवली अगर करो एक दो तीन 4 5 6 7 जबूल करता हूं तो मैं भूलूंगा ने लेक्ट से मैं यहां से शुरू करता हूं इधर से एक दो तीन चार पाँच छे साथ नौ दस बीच में कोई आ गया है फिर मैं कुछ और करने लगा है मुझे दुबारा से याद करने की दरूप नहीं है मैंने कितने काउंट किया है इस तरीका से इसके बाद आता है मेरा स्पॉट हेलिंग ब्रस टूल जितने भी स्पॉट्स हैं उनको हील करने के लिए यह देखिए यह मेरे स्पॉट्स है इनको हील करने के काम आता है अब यह काम कैसे करेंगा इसके ब्रस साइज होते हैं आपर साइज कितना बड़ा लेना है कैसे है यहां पर ब्रस कि यहां पर यहां पर यह अपर यह इन्टेंट अवेर इस ब्रस का साइज में करली ब्रेसे कम यह जादा करके बड़ाय अगटा सकता हूं यह फिर एक लिक करके मैं साइज को यहां से अब देखे मैजिक क्या होगा जूम किया मुझे यह स्पॉर्ट ने यहां पर मैं सिंप्लिक क्लिक करूंगा गया थोड़ा सा बढ़ाए ऐसे क्लिक करते हैं करते हैं मेरे में यहां पर नीट इन क्लीन हो दिया हुआ हुआ है कमाल को चलिए नेक्स टूल पर पड़ते हैं इसके आप प्रेक्टिस करते हैं रहने सब की इसके बाद है हीलिंग ब्रेस टूल कि इसके लिए हमें और प्रेस करके सैपल को डिफाइन करना पड़ता है लग से मुझे अगर यह चीजे हटानी है यह लाइन हटानी है तो मैं अगर डिरेक्टि यहां पर क्लिक करूंगा पहले वाले टूल के तरह काम ने करेगा इसको रिपैर करने के लिए मुझे इसको ए डिफाइन कर दिया कि बॉस आप यहां से शुरू करिए और सेंपल यहां से लीटिये सैंपल आप वहां से लो जहां से मैंने क्लिक किया है और आप इसको फिल करना शूरू करो यह देखिए मैं सिर्फ ड्राइग कर रहा हूं तो यह इस तरीके से कम करता है अगला टूल है पैच टूल जैसा कि नेम से डिफाइंट है पैच पैच लगाना इसमें दूप्शन से यहां पर मैंने केस को लगा यहां पर मेरा सोर्स को चेंज करेंगा यहां पर मेरा सोर्स इस से पैच लगा अगर मैं इसको से निशन करता हूं तो मेरा सोर्स ऐसा अभी ताइम निशन देखेंगा वड़ समय करते हैं के अगर में इसको डार कलर की तरफ ले जाता हों यहां पर तो यहां पर बिल्कुल लाइट नहीं दिखाेगा है कमांड लिसने कि यह तो यह टूल इस तरीके से कम करता है पैच्च अगला content aware move tool इसको बताने से पहले मैं आपको लास्टोल बता होगा लास्टोल आपको मैं पहले ही बता चुका हूं लास्टोल करता है किया देखे बाद करने के बाद अगर मैं इसको मूव करूं इसने क्या किया एक इमेज को यहां पर कट कर दिया पीशे वाली में दिखाई सब्सक्राइब करते हैं इसके बाद अगर आप इसको मूव करते हैं तो यह आपके सोर्स वाली जेगे को चेंज नहीं करता उसकी एक कॉपी बनाता है वहां पर इसको लेके जारों अब इसको कहीं भी लेके जाए उसकी कॉपी बनाता है अगला टूल है रड़ टो बहुत कम यूज होता है इसको यूज करने के ठीक है फोटोग्राफिय में यूज होता है जैसा कि इसके नाम से पता चलता है रड़ डू रड़ जब भी हम कैमेरा से किसी फोटो को क्लिक कर एक लाइन तो आई पर एक रड़नेस आती है बहुत से केम्रार नाती है बहुत से कैमारा उसमTheider करना होता है इसको हमने यहां पर υडिया साइट और टूल मैंने सिर्फ क्लिक किया है इसने रड़ आई को रिमूव कर दिया इसने डिटेक्ट कर लिया कि आई यहां पर रड़ है मैं दुबारा करके दिखा रहूं आपको जूम कर दिया मैंने अभी तक क्लिक नहीं किया यहां से मैं इसकी पावर को अड़्जस्ट कर सकता हूं यह देखिया मैंने इसको 20% पर क्ट्रोल जट मैंने इसको यहां पर डाकन अमांट को 10% किया उसके बाद क्लिक किया तो इसने यहां पर देखिये जो अंदर के आख के अंदर जो टेक्च्चर बना हुए इसको इसने खराब नहीं किया को नहीं की क्या है क्या और मैंने इसके मांट को 100% कर दिया अब देखिये क्या करता है इसने जादा डाक करती करते इस तरीके साथ इसकी बावड़ करके काम कर सकते हैं तरह यह दूसरे color कि अरिश पर नहीं करेगा अगर red content है तो कम करेंगा द्रवाईिस नई करेगा भो पर देखि लिएन से नहीं किया क्या नहीं किफ नेcen काम यहां पर ग्रीओ थोड़ा सा क्या क्योंकि इसके लच तनदर रेड कणंट स्कों मिला करें सब्सक्राइब भीर्केस्ट बिल्कूल नीघार क्योंगि यहां पर इस पर इस थोड़ा सा काम किया स्थ च्सक्राइब करेगा मैं कि इसलों किया इस थोड़ा स blueberries एचा बीसको रेड्स प्रेश टूल अपना प्रस्टूल पहला है ब्रस्टूल मेरे पास यहां पर आपको कुछ ज्यादा ब्रस्टी देख रहे होंगो हो जकता आपका सिस्टम इतने जादा नहीं हो क्योंकि मैंने अलग से इंस्टॉल किया है आप लोग भी कर सकते हो यह जनरल पर से तो बाइड सवत्ट्ब काम करते हुआ है यह कॉर्ट तारonna जहें है अब हुझे आप नहीं करता है गम करता है कि मित्लब इंब रूष यह काम करता अगर आपने दूधर लिया अबरा आपके पास कुछ ब्रस अ कि सब देक्स कर देखें जुक्त अजय कमौन करते हैं इन सब्सक्राइब करता हैं इस तरीका प्रश्रन करता है ड़ल कुछ लिए उठ और नेक्सलीट तरफ वड़ता हम पंसिल सब्सक्राइब बीचानल करें। तो बढ़ते हम अगले टूल की तरफ कलरय इतले डिलेट ग्रफ मेलेघ्ट kiss यहां पर इसकि यह अगलग warmth प्रॉपट्रॉदॉ Basically इसको आपो के सकते होगा परामीटर के सकते हो अंब किया कि यूज क्या होता है सचॉरेशन क्या होता है मैं आपको बाहरा बता हूंगा थो है कि कंडूल जड़ किया सैचॉरेशन सचॉरेशन होता है कि सीवी color के इंटेंसिटी अगर मैं इसपर का काम करता हूं सचॉरेशन से लेकर के तो देखिए इसके color saturation को छेट रहा है next वाला है color इसके colors को change कर रहा है अब यह change कैसा कर रहा है क्योंकि मेरे यहाँ पर जो foreground color selected है यह उसके according कर रहा है अगर मैं यहाँ पर black कर लो या blue select कर लेता हूं इसके बाद अगर मैं color करता हूं तो देखिए यहाँ पर blue हो रहा है सब्सक्राइब हो जाना कि मेरे पास green और था आपके पास black या ब्लू क्यों और राइट सेम चीजिए हूज पर भी काम करती है उस color के साथ जो आपका है अपर फोर्क्राउं का लग लियुमिन इस तरीके से बढ़ता है बढ़िया अगला डूल मिक्सर प्रश यह मैजिक यह आपके existing colors को मिक्स कर देता है और एक अच्छा सा बैक्क्राउंड क्लियर कटके करके देगा आपको यह देखिए इतना सुंदर सा बनाती है सब्सक्राइट है आपके पड़ते हैं क्लों स्टैंप टूल बताने के लिए मचे यहां पर पढ़ना पड़ेगा एक लेयर मेरी सेलेक्टेड होनी चीए क्लों स्लेक्टूल काम कैस जैसा कि इसके नाम से ही डिफाइंड है यह स्टैंप टूल है साइजिस ओवर देटूल बड़ा चोटा में कर सकता हूं अगर मैं यहां पर क्लिक करता हूं तो मुझको एक पहले प्लेस डिफाइंड करना पड़ेगा यहां पर और प्रेस करके अब मैं अगर इस पेंट कर स इस तरीके से यह कुछ-कुछ हीलिंग प्रेस टूल जैसा है इस तरीके से अभी देखिए यहां की पर इसकी बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी अलाइंड का मतलब है कि मैंने अगर यहां से सैंपल लिया यह इस पॉइंट से मैं यहां पर फिल कर रहा हूं तो कर सकते हैं उसकी प्रोपर्टी अपने अब कर सकते हूं इसका बात आता पैटन पने पिल करता मैं इसने पैटन इनos जरू और साइस मैं बढ़ा कर सकता है इसका प्रचम्स का एया इसमें तो अब मेंी तो दूसरे पैटर्स पिले सकते हैं इस तरीके से अगर यह चाहिए यह फिल कर दिया मैं अगर कॉफी के अंदर आसका कुछ टेक्श्चर चाहिए इस फिल कर दिया मैं तो आज हमने कंप्लीट किये आई ड्रॉपर टूल सब्सक्राइब पुरा सेट पालिंग ब्रस कर पूरा सेट और आपका बस टूल का पूरा सेट खल chu जाए अगले क्लास में आपको हिस्ट्री ब्रस में क्लेयर करा बाद होगा क्योंकि अभी वीडियो काफी लंबी हो रही है मिलते हैं नेक्स क्लास में बाइबाइब